हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करती हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। और अभी मैं अपनी दादी से मिलने जा रही हूँ, यानी कि अपने गांव जा रही हूँ। तो यहाँ पर थोड़ी सी प्रॉब्लम हो गई थी, तक्ष के बिल्कुल आँख के पास चोट लग गई थी, बस उसकी आँख बच गई और मैं बहुत डर भी गई थी। लेकिन अभी मेरा मूड ठीक है क्योंकि मैं अपने घर जा रही हूँ और बहुत ज़्यादा चोट आ गई थी उसको, लेकिन कोई नहीं। और यहाँ पर गाना चल रहा है, गाना चलते ही तक मिशिता डांस करना शुरू कर देती है। वो अक्षय कुमार का जो गाना है ना, अकाल मृत्यु वाला, वो गाना सुनते ही उसको डांस करना है। तो देख सकते हैं वो डांस कर रही है। और अभी हम लोग जा रहे हैं, यहाँ दीदी का बड़ा बेटा भी बैठा हुआ है और मैं अपने गांव जा रही हूँ। मुझे बहुत खुशी हो रही है, बहुत दिनों बाद मैं अपने गांव जा रही हूँ। मैं यहाँ पर सिर्फ चार या पाँच दिन के लिए आई थी छठ पूजा के लिए और फिर मुझे तुरंत निकलना था, लेकिन सिस्टर ने बोला चलो गांव चलते हैं, एक बारी दादी से मिल के आ जाएंगे और दादाजी से भी मिलकर आ जाएंगे। तो मैंने कहा चलो चलते हैं। और बहुत दिनों बाद मैं गांव जा रही हूँ। एक्चुअली मैं गांव में बिल्कुल भी नहीं रही हूँ। मेरे पापा ने मुझे सिर्फ एक साल गांव में छोड़ा था जब मैं फिफ्थ क्लास में थी। उसके बाद मैं गांव बिल्कुल नहीं रही क्योंकि मैं अपने पापा के साथ, मम्मी के साथ ही रही हूँ शहर में, और मेरी सिस्टर भी। और हम लोग बहुत कम गांव रहे हैं, लेकिन थोड़ा बहुत तो मन करता ही है सबसे मिलने का। तो मैंने सोचा चलो आपको भी व्लॉग में दिखा दूँ। तो हम लोग यहाँ पर आ गए हैं, देख सकते हैं कितनी ग्रीनरी है। और वो एक साल की यादें मुझे ताज़ा हो गई जो बचपन में मैंने यहाँ बिताई हैं। आप ये पेड़ देख सकते हैं ना, सामने बिल्कुल पीपल का पेड़ दिख रहा है। यहाँ पर हम झूला झूला करते थे। और ये आप देख सकते हैं चौबारा बना हुआ है पिंक कलर का। ये एक शिवजी का मंदिर है जो अपने आप से निकला हुआ है। यहाँ पर बहुत पूजा किया करते थे हम सभी लोग, मतलब जब बार सावन का मौसम आता है ना तो यहाँ बहुत अच्छी खासी भीड़ हो जाती है। और बस अभी मेरा घर आने वाला है, यहाँ से स्टार्ट हो जाती है पूरी फैमिली का कुनबा बोल सकते हो आप, मतलब एक फैमिली के ग्रुप टाइप में लोग रहते हैं, जैसे बड़े पापा, छोटे पापा। और यहाँ पर मेरी दादी आ गई है, मेरी सिस्टर आ गई है। मेरी सिस्टर के चेहरे पर से चश्मा नहीं उतरा है, आप देख सकते हो।
बैठा। Hello guys, this is my दादी।
This is my दादी, this is my दादी।
अरे अम्मा कोनो पाप नहीं, चलो पापी हूँ रहला जे जल्दी मर गई।
तो गाइज़ यहाँ पर हम अपनी दादी से मिल रहे थे, खूब सारी बातें कर रहे थे, दादी के साथ चल रहा था मजाक और भोजपुरी में बातें कर रहे थे। एक्चुअली जो हमारी लैंग्वेज है गोरखपुर साइड की जो लैंग्वेज है वो भोजपुरी है, तो हम लोग उसी में बातें कर रहे थे। और यहाँ पे बच्चे चॉकलेट दे रहे थे, आप भी देख लीजिए चॉकलेट्स मेरे हाथ में है। और यहाँ पे मैं दादी से खूब सारा मजाक कर रही थी, दादी से बातें कर रही थी। बहुत देर तक हमने दादी से बातें करी और खाना वाना खाया दादी के साथ बैठकर। और दादी एक्चुअली बचपन का जो प्यार होता है ना वो दादी को देखकर ही समझ में आता है, दादा दादी को देखकर। और यहाँ पर मेरे अपनी सिस्टर के ऊपर हंस रही थी क्योंकि मेरी सिस्टर के पूरी व्लॉगिंग में चश्मा नहीं उतरा।
तक्षु तो उसके बाद दादी से खूब सारी बात करने के बाद हम बड़े पापा के घर चले गए, क्योंकि हम आए हैं तो सबसे मिलकर जाना तो बनता है। और बड़े पापा के बेटे हैं, ये चाय पर हमें बुलाया था तो हम चाय पी रहे हैं। और यहाँ पर मेरे जीजू ने मेरे वेट का बहुत ज़्यादा मजाक उड़ाया, मैं काफ़ी हेल्दी हो गई हूँ। तो मेरे जीजू मुझे कह रहे थे, किरण प्लीज़ अपना वेट कम कर लो, मतलब यहाँ मजाक चल रहा है। और चलिए मैं आपको सुना ही देती हूँ, मतलब अगर व्लॉगिंग कर रही हूँ तो कुछ चीज़ें आपको सुनाना तो बनता ही है।
कि भगवान चार गुना ही
बोल अब बोल।
अब
हेलो गाइस
मेरे पति एक बहुत बड़े,
मेरे पति बहुत बड़े बिजनेसमैन है।
ये बोलने के लिए बोला था, एक बहुत बड़े लल्लू है जो एक हाथ नहीं संभाल सकते हैं। देखो ऐसे हाथ रख, ऐसे हाथ रखो ना मैं ऐसे,
मेरे पति इनको पूरा उठा सकते हैं मेरे पति बहुत दमदार है।
अरे भाई दामिनी पिक्चर में ढाई किलो सुना था लेकिन सीधे पाँच किलो वाला हाथ मेरी साली का है। आप जरा देखो।
देख लो कितने सुंदर वो झूठ बोल रहे हैं ना। पर जीजू साली का मजाक हुआ। प्लीज़ अगर आपको कुछ वर्ड गलत लगे हो तो इग्नोर कीजिएगा, क्योंकि मजाक ऐसे ही होता है यूपी में। तो हम लोग मजाक कर रहे थे, उसके बाद हम लोगों ने फ़ोटो खिंचवाई सब साथ में। और यहाँ तक्ष को बहुत लग गई थी, बार बार उसको देख के मुझे अजीब सा ही हो रहा था, लेकिन क्या करूँ, जब चोट लग गई है तो वो तो दोबारा रिटर्न हो नहीं सकता, बस उसका इलाज ही हो सकता है। और यहाँ तक्ष को पैसे दिए गए थे, बड़े पापा के बेटे ने दिया था, तक्ष रिटर्न कर रहा था, बिल्कुल नहीं लेता है वो पैसे। और चलो अब मैं आप अपनी दादी से आपको मिलाती हूँ।
मेरी लाडो, मेरी प्यारी मेरी दादी बहुत दिनों बाद मिली हूँ, दो साल बाद कम से कम। और पता नहीं अब कब आना होगा तो मैंने सोचा चलो दादी को वीडियो में ले लेती हूँ। दादी छती को जाएँगे ना हम लोग? जब ठीक से आज सब कुछ होगा जल्दी आएँगे, थोड़ा लेट थोड़ा एक महीना रुकने के लिए।
यहाँ पर गाइस मैंने आपको अपनी दादी से मिला दिया और अब मैं मिला रही हूँ अपने भाई की वाइफ से, यानी कि अपनी भाभी से।
सिक्स
तो यहाँ पर है मेरी भाभी, गांव में ही रहती हैं क्योंकि भाई का काम गांव में ही है। तो चलिए मिलाती हूँ मैं आपको मैं अपनी भाभी से।
ये है मेरी भाभी, प्यारी सी पतली सी। हम सब बहुत मोटे मोटे, लेकिन मेरी भाभी बहुत पतली है। अच्छा। इनको बोल तो कुछ खाया करे, खाती नहीं है लग रहा है भाभी। मेरी भाभी पता नहीं कब गुड़गांव आएगी, ये लोग आते नहीं है गुड़गांव, गांव में ही रहते हैं। मैं बुलाती हूँ ना भाभी, आओगे? हाँ। ये क्यों रो रहा है बाबू?
पता नहीं, पूछिए।
बाबू बाबू क्यों रो रहे हो? क्यों रो रहे हो? क्यों रो रहे हो? क्यों रो रहे हो बोलो?
मेल मिलाप करने के बाद चलो अभी चलते हैं, क्योंकि मुझे हमारी परसों की ट्रेन है, मुझे घर भी आना है और व्लॉगिंग का थर्ड दिन है ये। और बस ये रहा मेरा भाई, वीडियो में नहीं आ रहा था, कुछ लोग नहीं आ रहे थे वीडियो में, शाय कर रहे थे, तो मैंने उनको नहीं लिया गाइस। सारी चीज़ें बताना और दिखाना सबको पसंद नहीं है, तो मैं चाहती हूँ कि मैं सब चीज़ अप टू डेट रहूँ, लेकिन व्लॉगिंग सब मर्जी से की जाती है और दिल खुश होके किया जाता है। और ये है मेरा पूरा घर का व्यू। इस साइड गाय का घर है, मतलब गाय वगैरह रखे हैं चाचा जी ने। ये मेरे चाचा जी हैं, बिल्कुल मेरे पापा के हम शक्ल, डुप्लीकेट कह सकते हैं आप, क्योंकि दोनों एक ही दिन पैदा हुए थे, मेरे पापा जी और चाचा जी।
से मामा को।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है प्रॉपर घर हमारा। और ये बाहर मशीन रखी हुई है चारा काटने की, और यहाँ पे गाय है।
बस यही है हमारे घर का व्यू और यही है घर, पूरी घर का टूर मैंने आपको नहीं कराया है। और ये मेरे जीजू स्माइल कर रहे हैं। टूर इसलिए नहीं कराया है मैंने क्योंकि घर में काफ़ी अनाज होता है और चारों तरफ अनाज फैला हुआ था, तो इसीलिए मैंने जानबूझकर नहीं करा। पूरा मतलब आप मैं क्या बताऊँ, बहुत ज़्यादा अनाज होता है यहाँ पर, तो पूरे घर में अनाज ही अनाज था। तो चलिए चलते हैं और मैं आपको दिखाती हूँ। और मम्मी का जो कमरा था वो बंद था क्योंकि मम्मी यहाँ रहती नहीं है, तो लॉक था, तो वो मैं आपको दिखा सकती भी नहीं थी। तो अभी हम लोग रिटर्न हो रहे हैं जीजा जी के घर के लिए, क्योंकि वहीं से पैकिंग करके मैं बाहर निकलूँगी, क्योंकि जीजा जी का कल बर्थडे भी है, तो उसको करने के बाद हम लोग निकल जाएं। बहुत कम दिन के लिए आई थी, लेकिन मुझे मन कर रहा था कि मैं और दिन रुक जाऊं, बट टिकट मेरी कंफर्म थी इसलिए रुकना नहीं बनता था। और यहाँ मैं जीजू के घर में आ गई हूँ, तो जीजू का घर काफ़ी बड़ा है, पीछे भी है आगे भी है, बन रहा है। और ये पीछे की साइड आप देख सकते हैं, यहाँ पर किचन है और एक वॉशरूम बना हुआ है और बीच में वो आंगन देंगे, ये वाला आंगन रहेगा उनका। और इधर से उनके कमरे में आपको दिखा देती हूँ जो बन रहे हैं, तो ये वाली गैलरी हो जाएगी इधर। और अभी प्रॉपर मतलब बन चुका है, ढांचा पूरा तैयार हो चुका है, बस उस पर काम करना थोड़ा बहुत बाकी है। और ये किचन है, मतलब ये एक प्रॉपर किचन बना हुआ है, मतलब इन्होंने दो किचन बनाए हैं, वेजिटेरियंस के लिए अलग और नॉन वेजिटेरियंस के लिए अलग। और ये बेडरूम होगा दीदी का। और इधर की साइड बच्चों के कमरे हैं और गेस्ट रूम है। और ये इनका हॉल है, प्रॉपर बहुत बड़ा साइज़ का हॉल है। मैं कह सकती हूँ जो शहरों में टू बी एच के एक होता है ना, उतना बड़ा उनका हॉल है। और सीढ़ी के ऊपर भी पूरा प्रॉपर इसी तरीके का बना हुआ है। मैं नहीं जा रही हूँ, मुझे डर लगता है अकेले जाने में, कभी दिन में मैं आपको दिखा दूँगी। और पीछे की साइड दो कमरे छोड़ दिए गए हैं क्योंकि फिर रहेंगे कहाँ। तो चलिए अभी मैं चलती हूँ। यहाँ पर मेरी सिस्टर छठ का जो प्रसाद होता है वो खा रही है, बच्चे मस्ती कर रहे थे और हम दोनों बहनें मिलकर, तीनों बहनें मिलकर छठ का प्रसाद खा रहे थे। गाइस आई होप आपको आज की मेरी वीडियो अच्छी लगी है। अगर अच्छी लगी है तो please do like, share and subscribe. Thank you guys, till then take care, love you, bye bye.